हेलो फ्रेंट्स, डेसी तड़का में आप सभी का स्वागत है आज हम कच्चे आम, काजर और हरी मिर्ची का चटपटा इंस्टेंट अचार बनाएंगे ट्रडिशनली अचार बनाने के लिए आम को मसालो और तेल में मारिनेट करके धूप में 10-15 दिन तक रख कर बनाया जाता है, जो की बहुत ही लंबी प्रोसेस है आज हम अचार शॉटकट मेथड ने बनाएंगे तो आए चलिए देखते हैं, इंस्टेंट अचार बनाने के लिए हमें किन चीजों की आवशकता होगी एक टेबल स्पून सॉफ, एक टी स्पून मैथी, एक टी स्पून राई, एक टी स्पून हल्दी, एक टी स्पून लालमेश पाउडर, एक टी स्पून हींग, एक टी स्पून जीरा, सॉल्ट, टु टेस्ट चार छोटे कच्चे आम जिनने काटने के बाद करीब दो कब आम की पीसिस निकलेंगे एक कब काजर, मैंने यहाँ पर बेबी कैलेट्स यूज किये हैं आप चाहे तो रेगुलर कैलेट्स भी यूज कर सकते हैं 10-12 हरी मिर्ची और करीब आधा कब सरसो या तिल का तेल सबसे पहले हम आम की बीज निकाल कर इन्हें छोटे छोटे पीसिस में काट लेंगे कर दो कर दो तो खुष्में, कर दो broadcasting औरकाने, ख तो आम कालेट्स यूज ओ टान थो सारे आम कट गए हैं अब हम गाजर और हरी मिर्ची को लंबा लंबा काट लेते हैं आम गाजर और हरी मिर्च कट कर तयार हो गए हैं अब हम सारे मसालों को भूँच लेते हैं तो इसके लिए एक चौड़े पैन में सौफ, जीरा, मैथी और राई को मीडियम फ्रेम पर करीब एक दो मिनिट तक ड्राइ रोस्ट करेंगे सारे मसाले अच्छे तरह से रोस्ट हो गए हैं और इनसे अच्छे सी खुश्बू भी आने लगी है अब हम इन्हें दरदरा पीस लेंगे होममेट अचार मसाला तयार है अब हम पैन में तेल डाल कर इसे मीडियम फ्लेम पर गरम करेंगे और तेल के गरम हो जाने पर इसमें हींग, हल्दी, लालमिश पाउडर और नमक डाल कर मिक्स करेंगे अचार में मसालो का स्पाइस लेवल आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली अज़स्ट कर सकते हैं तेल में पिस्से हुए मसालो को भी डाल कर अच्छे तरह से मिला लेंगे इसमें कटी हुई गाजर, मिर्ची और आम ढाल कर सारी तीजों को मिक्स करेंगे और गैस की फ्रेम को आफ कर देंगे अचार के ठंडा हो जाने पर इसे किसी एर टाइट कंटेनर में ट्रांसफर कर लेंगे आम, गाजर और मिर्ची का इंस्टेंट चटपटा अचार तयार है इस अचार को फ्रिज में रख कर दो तीम बीग तक कंज्यूम किया जा सकता है I hope you enjoyed watching this video, if you like my recipes, hit like and subscribe to my channel thank you for watching